Welcome to the channel Fort Jobs. अस्सलाम वालेकुम dear viewers, Pakistan Navy as a sailor experience question preparation 2023। Dear viewers, इस वीडियो में जो मौजूदा नवंबर 2023 के Pakistan navy as a sailor के टेस्ट हो रहे हैं, इनका आल पाकिस्तान के मुख्तलिफ सेंटर्स का मिक्स एक्सपीरियंस क्वेश्चन इंटेलिजेंस के और एकेडमिक पार्ट के फुल तफसील के साथ इस वीडियो में डिस्कस किए जाएंगे। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं।
Question number 1. If a person has salary of 50,000 per month and 5% of give tax, then how much money will he received after giving tax? यानी इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि इस क्वेश्चन में ये पूछ रहे हैं कि एक पर्सन, एक आदमी की जो महाना सैलरी है, महाना तनख्वाह है, कितनी है? पचास हज़ार रुपये, और वो जो अपनी महाना तनख्वाह पे पाँच परसेंट टैक्स अदा करता है। तो हमें इस क्वेश्चन में यह बताना है कि वो जो पाँच परसेंट टैक्स अदा करने के बाद उसे पीछे कितनी मतलब उसकी सैलरी बचती है महाना। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम पचास जो पचास हज़ार का पाँच परसेंट निकालेंगे। तो सबसे पहले परसेंट निकालेंगे, आप लोगों को पहले भी पता होगा, बहुत ही सिंपल है, परसेंट हमेशा सौ से निकलता है। तो पाँच ओवर क्या करेंगे, सौ कर देंगे, और ज़रब कितना करेंगे, पचास हज़ार। तो ये जो सौ के दो ज़ीरो हैं ये पचास हज़ार के दो ज़ीरो से कट जाएंगे, पीछे बचेगा पाँच सौ ज़रब पाँच। तो पाँच सौ को अगर पाँच सौ को पाँच से ज़रब करें तो जवाब कितना आता है, पच्चीस सौ इसका जवाब आता है। तो आप क्या करेंगे, कुछ भी नहीं करना, सिंपल हम क्या करेंगे, पचास हज़ार से क्या करेंगे, नफ़ी कर देंगे पच्चीस सौ को। तो पीछे जवाब कितना आएगा, पीछे मेरे ख्याल में जवाब आता है सैंतालीस हज़ार पाँच सौ। यानी उसकी जो महाना सैलरी टैक्स पाँच परसेंट टैक्स अदा करने के बाद पीछे कितना बचती है, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ। तो उम्मीद है कि इस क्वेश्चन की आप लोगों को समझ आई होगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है dog is to pitch then horse is to. यानी इस क्वेश्चन में यह बताना है कि ये वर्बल इंटेलिजेंस का क्वेश्चन है कि डॉग से तो पिच बना है, देन हॉर्स से क्या बनेगा। तो देखें डॉग का मतलब तो कुत्ता होता है और जो पिच का मतलब होता है डॉग का जो बेबी होता है, डॉग का जो बच्चा होता है उसको पिच बोलते हैं। तो हॉर्स से आगे क्या बनेगा, आप लोगों को पता हो चल गया होगा कि हॉर्स में ना घोड़ा और जो घोड़ी होती है वो mare, M M A R E mare. तो हॉर्स का लिंक होगा मेयर, यानी हॉर्स घोड़ा और मेयर घोड़ी। उम्मीद है कि इस क्वेश्चन की भी आप लोगों को समझ आई होगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है to call a boy, to call a boy girl say him, यानी लड़के को बुलाने के लिए लड़की उसे कहती है, क्या कहती है, मतलब कि किसी भी लड़के को बुलाना हो तो लड़की उसे क्या कहकर बुलाएगी, इस क्वेश्चन में ये पूछ रहे हैं। ये भी सेंस का वर्बल इंटेलिजेंस में ये क्वेश्चन आया है, तो इसको इस क्वेश्चन में आप लोगों ने समझना होगा कि to call a boy girl say him, यानी लड़के को ब, ब, लड़के को बुलाने के लिए लड़की उसे कहती है, क्या कह, क्या कहकर बुलाती है, कज़न, बेबी, ब्रादर या कज़न। तो उम्मीद है कि इस क्वेश्चन को आप भी समझ गए होंगे। इसका राइट आंसर बनता है ब्रादर, यानी भाई कहकर बुलाती है लड़की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Sukkur barrage located in which river. तो इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि जो सखर बैराज है ये किस रिवर पर वाक़ है, किस रिवर पर बनाया गया है। तो इसका राइट आंसर है इंडस रिवर, यानी दरियाए सिंध। दरियाए सिंध रिवर पर यह बनाया गया है। और दरियाए सिंध जो है ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा दरिया है, ये भी क्वेश्चन आ चुका है और रिपीटेड क्वेश्चन है। और दरिया सिंध की जो लंबाई है वो तकरीबन इकतीस सौ अस्सी के लगभग है, कहीं पे उनतीस सौ भी है, लेकिन ज़्यादा इकतीस सौ अस्सी किलोमीटर है। ये भी आप लोगों ने याद रखनी है। और सबसे छोटा दरिया है दरियाए रावी, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बांगेदरा रिटर्न बाय। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बल्कि रिपीटेड क्वेश्चन है, एक से ज़्यादा टेस्टों में आ चुका है कि बांगेदरा जो बुक है, किताब है, वो किसने लिखी है, तो ये लिखी है अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which part of U N O is known as world parliament. यानी इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि यू एन ओ के किस पार्ट को, यू एन ओ के किस पार्ट को हम वर्ल्ड पार्लियामेंट भी कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर बनता है जनरल असेंबली। जो यू एन ओ की जनरल असेंबली को वर्ल्ड पार्लियामेंट भी कहा जाता है। तो यू एन ओ के बारे में आप लोगों को पता होगा, अगर किस कैंडिडेट को नहीं पता तो आप लोगों को थोड़ा सा बता देता हूँ। तो यू एन ओ की फुल फॉर्म है, यू एन ओ का मतलब है अक़वाम मुत्तहिदा। यू एन ओ की फुल फॉर्म है United Nation Organisation, United Nation Organisation Organisation. और ये कब बनी? चौबीस अक्टूबर, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। ये भी आप लोगों ने याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क अमेरिका में इसका हेडक्वार्टर वाक़ है और इसमें तकरीबन एक सौ तिरानवे कंट्रीज़ हैं, मेंबर पाकिस्तान भी है और पाकिस्तान ने तीस सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को में मतलब एक ज्वाइन किया था यू एन ओ को। तो ये आप लोगों ने याद रखना होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the amount of heat energy required to convert a solid into liquid at its boiling point. तो इसका राइट आंसर बनता है, इसको आप लोगों ने एग्जैक्ट रटा लगा लो, याद करना लाजमी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर बनता है latent heat of fusion. Question को दोबारा सुने, dash is the amount of heat energy required to convert a solid solid into liquid at its boiling point. तो इसका राइट आंसर है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। तो आप लोगों को यहीं पे बताता चलूँ कि जो भी कैंडिडेट्स हमें मतलब एक्सपीरियंस सेंड करते हैं वो ज़्यादा मतलब है कि इंटेलिजेंस के वर्बल पार्ट का या पाकिस्तान जनरल नॉलेज और चंद क्वेश्चन होते हैं मैथ के, फिजिक्स के या मतलब है कि केमिस्ट्री वगैरह के। तो मतलब है कि आप कोशिश की, कीजिए करिए, क्योंकि वो कम क्वेश्चन इसलिए सेंड करते हैं क्योंकि जो academic part का टाइम बहुत कम होता है और क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, वो क्वेश्चन याद नहीं रह पाते। तो इसलिए मतलब है कि ज़्यादा क्वेश्चन मतलब है कि आप लोगों के साथ यो जो मेरे पास आते हैं वही आप लोगों के साथ डिस्कस किए जाते हैं। इससे जो पीछे वीडियो अपलोड की थी तकरीबन बाईस तेईस मिनट की वीडियो, उसमें काफ़ी ज़्यादा मतलब है कि क्वेश्चन थे जिसमें केमिस्ट्री के भी थे ज़्यादा, मैथ के भी और ख़ासतौर पर फिजिक्स के काफ़ी क्वेश्चन थे। तो अगर आप लोगों की तैयारी कम है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक मतलब प्लेलिस्ट दूंगा, उसमें तकरीबन बीस बाईस तेईस वीडियो है, उसमें फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, मैथ की फुल मतलब है कि इंपॉर्टेंट वीडियो बनाई हुई है जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोगों के उसी वीडियो से अक्सर क्वेश्चन आ रहे हैं, मुकम सारे नहीं आ रहे लेकिन अक्सर क्वेश्चन उन्हीं वीडियो से ही आ रहे हैं। तो अगर आप सिर्फ मतलब है कि एक्सपीरियंस पर मतलब है कि अपना रखेंगे यकीन, तो एक्सपीरियंस से टेस्ट पास नहीं होता। आप लोगों को थोड़ी सी ज़्यादा तैयारी भी करनी पड़ेगी क्योंकि एक्सपीरियंस तकरीबन थर्टी से फिफ्टी परसेंट, थर्टी से फोर्टी परसेंट मतलब क्वेश्चन आते हैं और वो भी मतलब है कि चंद क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन मतलब है कि नहीं होते हैं, लेकिन उनका कंसेप्ट उनके साथ लिंक होता है। जो हालांकि अगर आप लोग मेरे पुराने सब्सक्राइबर हो तो आप लोगों को मतलब है कि आप लोगों ने इंटेलिजेंस की verbal, non verbal, chemistry, physics, math, general knowledge, Islamic study सभी वीडियो देखी हैं तो इंशाल्लाह आप लोगों का टेस्ट इजीली पास हो सकता है। लेकिन आप लोगों ने थोड़ा सा माइंड को अब मतलब है कि खोल कर माइंड को खोल कर अगर आप टेस्ट देंगे तो फिर आप लोगों का टेस्ट पास होगा, क्योंकि टाइम कम होता है और आप लोग देख रहे हैं कि थोड़े कॉमन सेंस वाले और ख़ास तौर पर एकेडमिक जो पार्ट है थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो और साथ आप लोगों से रिक्वेस्ट भी है कि आप एक्सपीरियंस भी सेंड किया करें, क्योंकि आप एक्सपीरियंस सेंड करेंगे तो हम आप, मतलब कि आप लोगों के साथ नेक्स्ट कैंडिडेट्स के साथ शेयर करेंगे, तो मतलब किसी का फ़ायदा करने से अल्लाह ताला उसका लाजमी फ़ायदा करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Kandahar river in which province. तो इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि जो कंधार रिवर है ये किस सूबे में है। तो इसका राइट आंसर है बलोचिस्तान। कंधार जो रिवर है ये बलोचिस्तान में वाक़ है। काबुल रिवर, हब रिवर ये भी बलोचिस्तान में है। तकरीबन सात आठ रिवर बनते हैं बलोचिस्तान में, तो आप लोगों को पता होना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है how is the known as Mohsin Pakistan. तो मोहसिन पाकिस्तान किस को कहा जाता है, किस शख्सियत को मोहसिन पाकिस्तान कहा जाता है? इसका राइट आंसर है डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को मोहसिन पाकिस्तान कहा जाता है। तो पाकिस्तान को, को पाकिस्तान के बानी कौन है? कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, ये तो आप लोगों को पता होगा। पाकिस्तान के फर्स्ट जो गवर्नर है वो भी अल्लामा दूसरा कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, पाकिस्तान के पहले सदर सिकंदर मिर्ज़ा, पाकिस्तान के पहले गवर्नर कायदे आज़म, पाकिस्तान के दूसरे गवर्नर ख्वाजा नाज़िमुद्दीन, पाकिस्तान के तीसरे गवर्नर जो है मलक ग़ुलाम मोहम्मद और पाकिस्तान के चौथे गवर्नर सिकंदर मिर्ज़ा, पहले सदर सिकंदर मिर्ज़ा, पहले सदर लियाकत अली खान और दूसरे जो सदर दूसरे जो वज़ीर आज़म हैं वो हैं ख्वाजा नाज़िमुद्दीन। तो ये क्वेश्चन भी आते हैं, बल्कि मतलब है कि इन दो इनमें से दो तीन क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है ए ई आई डैश यू। तो ये आप लोगों को पता होगा कि वावल अल्फाज से उन्होंने मिस किया गया है, एक मिस किया ए ई आई ओ यू, इसमें क्या आएगा? ओ आएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मतलब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, लेकिन ये पहले वीडियोस में भी एक क्वेश्चन करवा चुका हूँ, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है द सिनोनिम ऑफ रिस्पेक्ट। तो रिस्पेक्ट का सिनोनिम बताना इस क्वेश्चन में, तो इसका राइट आंसर है रिस्पेक्ट का मतलब तो आप लोगों को पता होगा, तो अप्रिशिएस अप्रिसिएशन इसका मतलब है कि सिनोनिम है, तो ये आप लोगों ने याद कर लेना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है द एंटोनिम ऑफ सिग्निफाई। तो सिग्निफाई का जो मतलब एंटोनिम बताना है, तो सिग्निफाई का मतलब होता है जिताना, बताना, शो करना, किसी बात कोई बात को मतलब कहना, ये सिग्निफाई का मतलब, इसका लफ्जी मतलब है जिताना। तो इसका जो एंटोनिम यानी ऑपोजिट वर्ड है वो है कीप सीक्रेट, मतलब है कि सीक्रेट रखना, राज राज में रखना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है माई ब्रदर स्लीप्स। तो the find verb in this sentence, यानी इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि जो ऊपर फिक्रा है सेंटेंस है माई ब्रदर स्लीप्स, मेरा भाई सो रहा है या मेरा भाई सोता है, तो इसमें हमें सिंपल क्या बताना है, वर्ब बताना है। तो इसमें वर्ब कौन सा है, तो उम्मीद है कि आप लोगों को पता होगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने वीडियो सुनी है मेरी पार्ट्स ऑफ स्पीच की, टेंसेज की, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस की, तो आप लोगों को आइडिया होगा। तो स्लीप्स का मतलब है कि ये ही इसमें मुझे वर्ब लग रहा है, उम्मीद है कि आप लोगों को पहले ही पता होगा। Next question, one apple's price fifteen rupees, so how many apples in one twenty rupees. यानी इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि जो एक सेब है वो पंद्रह रुपए का आता है, सो एक सौ बीस रुपए के कितने एप्पल्स यानी कितने सेब आएंगे। तो ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है, इसका जवाब आप मुझे कमेंट में बताएंगे ताकि आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाए, और कमेंट में लाजमी बताइएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है shirt is to pant then hat is to. तो इस क्वेश्चन को देखिएगा कि जो शर्ट है इसका तल्लुक है पैंट के साथ, यानी पैंट के ऊपर शर्ट होती है। तो आगे देन है देन हेड इज टू, तो हेड का तल्लुक क्या होगा, यानी पैंट के ऊपर तो शर्ट होती है, तो हेड के ऊपर क्या होगा, हेड के ऊपर हैट होती है, टोपी, एच ए टी हैट, इसका राइट आंसर बनता है shirt is to pant then Head is to hat. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, तेरह सौ सतानवे ज़रब तेरह सौ सतानवे। तो इसका जितना भी जवाब आता है आप इसे कैलकुलेट कैलकुलेट करके रखिए, अगर आपके टेस्ट में आएगा तो आप सिर्फ जल्दी इसका टिक कर दें, क्योंकि आप टाइम काफ़ी सेव करना पड़ता है। तो इसका जितना भी जवाब आता है कमेंट में भी लिखिएगा और एग्जैक्ट याद भी रखिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, I am living dash Karachi. तो इसमें क्या प्रपोजिशन यूज़ हुआ है? I am living in Karachi, I am living in Karachi. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 45% ऑफ 300। तो परसेंट का तो आप लोगों को उम्मीद है कि पहले अ, समझ आ गई होगी। देखें परसेंट हमेशा 100 से निकलता है, चाहे 300 का पूछ जाए, तीन, तीन हज़ार का, 3 लाख का, परसेंट हमेशा 100 से निकालते हैं। तो हम कैसे परसेंट निकालते हैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ कि पन-, जो परसेंट पूछा जाता है वो ऊपर लेके के ओवर 100 करना होता है और ज़रब कितना करता हो जितना मतलब एक रकम हो, 300 है तो 300 का 45 निकालना है तो 300 लिखेंगे, ये दो ज़ीरो इस दो ज़ीरो के साथ कट जाएंगे तो पीछे बचेगा तीन ज़रब पैंतालीस। तो इसका जवाब कितना आएगा वो बिल्कुल मतलब कि हमारा राइट आंसर होगा कि 300 का वो परसेंट होगा, 135 मेरे ख्याल में आता है। तो इसको भी आप खुद भी हल करिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is defined as an atom or group of atoms which gives characteristic properties to organic compounds. तो इसका राइट आंसर बनता है फंक्शनल ग्रुप। इसको भी आप लोगों ने एग्जैक्ट याद रखना होगा, ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। Uh, dash is defined as an atom or group of atoms which gives characteristic, uh, properties to organic compounds. Right answer functional group. तो अगर आप लोगों की केमिस्ट्री की तैयारी कम है या किसी भी, अ, मतलब सब्जेक्ट की तैयारी कम है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उसमें एक्सपीरियंस क्वेश्चन और केमिस्ट्री, फिजिक्स, इंटेलिजेंस, वर्बल ना हर, हर तरह के, अ, मतलब वीडियोस आप लोगों को मिल जाएंगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट और जो पास टेस्ट 2022 या 2023 के मतलब कि रिपीटेड क्वेश्चन भी उन वीडियोज़ में शामिल है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, if 8 men take a water tank 125 volume fill 1 week, so how many tank volume fill 4 week? तो इस क्वेश्चन को सादा अल्फाज में देखें तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि आठ आदमी जो हैं, आठ आदमी एक टैंक का, का जो मतलब एक टैंक है, जो पानी का टैंक समझ लो, एक पा, पानी का टैंक ही समझ लो कि एक पानी के टैंक को 150 वॉल्यूम आठ बंदे, आठ बंदे एक वाटर टैंक के मतलब को, के वॉल्यूम को 125 वॉल्यूम फिल करते हैं एक वीक में। यानी आठ बंदे एक टैंक को एक सौ, एक सौ पच्चीस वॉल्यूम एक हफ्ते में यानी एक वीक में फिल करते हैं। तो सिंपल हमें बताना है कि so how many tank volume fill 4 week, यानी एक हफ्ते में वन वीक, वन वीक में कितना फिल करते हैं 125 वॉल्यूम, तो 4 वीक में वो कितना मतलब है कि फिल करेंगे यही हमें बताना है। काफ़ी, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। तो क्या होगा, सिंपल कुछ भी नहीं होगा कि एक सौ मतलब पच्चीस को 4 के साथ हम क्या करेंगे, ज़रब कर देंगे तो हमारा राइट आंसर आ जाएगा। यानी देखें कि एक वन वीक में तो वो कितना करते हैं, आठ आदमी, आठ आदमी सिर्फ वो तो एक थोड़ा सा मतलब क्वेश्चन को इस तरह बनाया गया कि देखने में काफ़ी मुश्किल लग रहा है, हालांकि इसमें क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है कि 125 मतलब कि एक हफ्ते में तो 125 मतलब वॉल्यूम फिल किया जाता है, तो 4 वीक में कितना होगा, तो 125 को हम क्या करेंगे 4 के साथ ज़रब कर देंगे तो इसका जो जवाब आएगा वो हमारा राइट आंसर होगा। इसका जवाब मेरे ख्याल में 500 आता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पिछली एक वीडियोस में हालांकि मतलब कि गलत मैंने बता दिया था, तो उसके लिए मैं सॉरी करता हूँ, माजरत करता हूँ। तो ये क्वेश्चन भी रिपीटेड क्वेश्चन है, काफ़ी टेस्टों में ये आ चुका है और आप लोगों के टेस्ट में भी आ सकता है। तो ये काफ़ी कैंडिडेट्स को ये क्वेश्चन आता भी है, लेकिन जिन जिनको नहीं आता मैं दोबारा बता देता हूँ। इस पहले इससे पहले एक एक्सपीरियंस की वीडियो अपलोड की थी, उसमें ये क्वेश्चन मैंने गलत बता दिया था। क्वेश्चन है लॉग एम तक लॉग लॉग क्वेश्चन है लॉग एम तकसीम एन, तो ये किसके इक्वल है? तो इसका राइट आंसर बनता है log m minus log n। तो ये मतलब है कि अगर एम एम तकसीम एन यानी तकसीम में पूछा जाए तो इसका जवाब बनता है माइनस में, log m minus log n। अगर ये ज़रब में पूछा जाए तो इसका जवाब बनता है log m plus log n। तो ये आप लोगों ने याद रखना है। तो ये क्वेश्चन मतलब रिपीटेड क्वेश्चन, इसको ज़हन में रखें, गलत ना करके आएँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्लीट द सीरीज़। तो आप लोगों को पहले भी मतलब एक काफ़ी दफ़ा बता चुका हूँ, हालांकि जो एक्सपीरियंस में पाँच सात क्वेश्चन मुझे सीरीज़ के भी सेंड किए गए थे, लेकिन एक क्वेश्चन ही मैंने वीडियो में मतलब है कि लिया है, क्योंकि अगर एक तरह की क्वेश्चन ज़्यादा लूँगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो सीरीज़ का कोई भी क्वेश्चन अगर आता है आप लोगों के टेस्ट में तो आप लोगों ने तीन चार चीज़ें देखनी होती हैं, उसका कंसेप्ट समझा कि इसमें सिंगल अदाद की सीरीज़ है, जिफ्त जुफ्त अदाद की सीरीज़ है, डबल सीरीज़ है, सिंगल सीरीज़ है, इसमें चीज़ें जमा हो रही हैं, नफ़ी हो रही हैं, आह जल्दी जल्दी आप लोगों ने चेक करना होता है। तो सीरीज़ का सवाल मुश्किल नहीं आ रहा, बहुत ही आसान सवाल सीरीज़ के आ रहे हैं। तो देखें तीन आठ अठारह अठतीस आगे कौन सा जवाब आएगा वो हमें बताना, नीचे आप लोगों को ऑप्शन दिए होंगे। तो देखें तीन से आठ, इसका अगर डिफरेंस देखें तो इसका डिफरेंस पाँच है, आठ से अठारह का डिफरेंस देखें तो कितना है, आठ से अठारह मेरे ख्याल में इसका जो डिफरेंस है वो अठा दस का आ रहा है। अठारह और अठतीस में डिफरेंस कितना है तो इसमें डिफरेंस बहुत बढ़ जाता है, यानी अठारह से बारह और दस बीस, तो इसका बीस का हो गया। तो पाँच दस बीस, तो आप लोगों को अंदाज़ा हो रहा होगा कि इसमें क्या मतलब है कि सीरीज़ इसकी चल रही है। तो इसका जो भी जवाब आएगा वो आप मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा। तो ये थी आज की वीडियो, नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफिज़।